आप सबकी चहीती गार्गी पंडित, जिन्होंने हाल ही में अपना नाम प्रियंका पंडित से गार्गी पंडित किया है, मेरे साथ है। काफ़ी दिनों बाद मुझे मिली है, लेकिन हमेशा हंसती रहने वाली गार्गी इस समय बहुत गुस्से में है।
गुस्सा, हाँ ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा है, क्योंकि मेरी फ़िल्म जो रिलीज़ हो रही है पच्चीस मई को आवारा बलम बिहार और झारखंड में, उसको लेके एक कंट्रोवर्सी क्रिएट की है हमारे डायरेक्टर प्रोड्यूसर ने कि गार्गी पंडित निर्माता निर्देशक से हुई खफा, केस किया, ये सारी चीज़ें। तो हाँ, मैंने रीज़न है उसका, क्योंकि इन्होंने जब ट्रेलर आउट किया तो बहुत ही अच्छा ट्रेलर जा रहा है, अचानक से उन्होंने मेरा गाना डाला जो ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा बोल्ड है। इससे पहले उन्होंने न्यूज़ डाला है कि गार्गी पंडित इतने किए इतने सारे केस और कल्लू जी बने इमरान हाशमी। तो ये जो नेगेटिव पब्लिसिटी जो है मुझे लेके, वो मुझे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रही है, क्योंकि जब हम एक फ़िल्म करते हैं तो एक बहुत ट्रस्ट पे फिल्म हमेशा की जाती है कि हमको डायरेक्टर प्रोड्यूसर पे विश्वास होता है कि वो ऐसा कुछ हमारे साथ नहीं करेंगे। लेकिन जब ये फिल्म का ट्रेलर आउट होना, उसमें लिप लॉक वाला सीक्वेंस बिना मुझे बताए करना और फिर सारी चीज़ों को यूट्यूब पे डाल भी, ट्रेलर के थ्रू डाल भी देना और मुझे ये कहा जाना कि मैं उसे डिलीट कर दूंगा, तो उस चीज़ को लेके थोड़ी सी नाराज़गी है मुझे। और मैंने अभी तक काफ़ी टाइम हो गया उस फिल्म को, वन वन मिलियन के ऊपर I think views भी मिल चुके हैं यूट्यूब पे, लेकिन मैंने अभी तक उस फिल्म को प्रमोट नहीं किया है। और I think देखो, मैं कोशिश तो की थी मैं एंड तक कि मैं वो सारी चीज़ें निकलवा दूँ जो उन्होंने डाला है, मतलब, बट वो लोग माने नहीं एक्चुअली।
मतलब आपका ये कहना है कि फिल्म में जब सीन शूट किया गया था तब कुछ और था, आप आपको कुछ और बताया गया था और अब कुछ और निकल के बाहर आ रहा है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मतलब उन्होंने मुझे नहीं बताया था कि बारिश में गाना करेंगे और इतना बोल्ड गाना होगा। ये सब सारी चीज़ें क्या होता है, जब हम गाना शूट करते हैं ना, तो कोरियोग्राफर डायरेक्टर सब सेट पे मिलते हैं और सेट पे डिसाइड होता है। हिंदी फिल्मों की तरह नहीं होता कि पहले से डिसाइड है कि हमको यहाँ करना है। भोजपुरी में होता है सारी चीज़ें ऑन the spot होती है। आप सेट पे पहुँचते हो फिर डिसाइड होता है कि ये गाना है, ये है, सारी चीज़ें। उन्होंने बारिश वाला, कोरियोग्राफर ने बारिश वाला सीक्वेंस डाल दिया, मुझे उससे भी परहेज़ नहीं था। मैंने बोला ठीक है कोई बात नहीं, और वो भी सेट पे पहुंच के मुझे पता चला, वो भी मुझे पहले नहीं मालूम था। इन लोगों ने पहले ही डायरेक्टर, हीरो और कोरियोग्राफर ने पहले ही डिसाइड, उन्होंने हीरो को बोल दिया था कि आपको किस करना है, और ये चीज़ मुझे नहीं पता थी। जैसे ही रोल कैमरा एक्शन बोला, प्रियंका जी लाइट जा रही है, हमको एक शॉट में फटाफट ख़त्म करना है ये गाना। तब तक तो ठीक था, तब तक कल्लू जी यहाँ वहाँ किस कर रहे हैं, गोल गोल घुमाना। लेकिन एक दो बार ऐसा हुआ कि एक पहले शॉट में कल्लू जी ने यहाँ पे जो किस किया वो, फिर एक दूसरा बार जब हम लेटे तब मैंने पहली बार में भी ऑब्जेक्शन उठाया था कि आपने मुझे ये चीज़ बताया नहीं, तो उन्होंने मुझे सॉरी बोल के कहा गया डायरेक्टर ने कि कोई बात नहीं, हम इसे निकाल देंगे, हम नहीं डालेंगे। क्योंकि हमने तकरीबन साढ़े तीन मिनट का वो शॉट था जो हमने पूरा शॉट दिया, वो साढ़े तीन मिनट विदाउट कटिंग तो उसमें हमको बहुत सारी चीज़ें करनी थी, आप बहुत सारी चीज़ें डाल सकते थे, लेकिन उन्होंने डाला क्या, लिप लॉक वाला सीक्वेंस। तो ये मेरी, ये मेरा एक बोलते हैं एक ट्रस्ट टूटा है उन लोगों के ऊपर से। अगर मैंने ट्रस्ट करके बोला कि आप डिलीट कर देना और आपने मुझे कहा हम डिलीट कर देंगे, और फिर उन्होंने डिलीट न करके उसको यूट्यूब पे चलाना और ये कहना कि फिर उसका न्यूज़ भी बनवाना कि प्रियंका प-, गार्गी पंडित ने इतने किस किए और कल्लू बने इमरान हाशमी, ये सब फेक है। ये लिटरली ऑडियंस को गुमराह करने वाली बात है। और पूरी फिल्म में ऐसा कुछ भी नहीं है और ना ही गाने में ऐसा कुछ है। वो सिर्फ पर्टिकुलर उन्होंने इतना सा स-, जो चंक है वो जानबूझ के डाला है यूट्यूब के लिए, ताकि ऑडियंस और आए और व्यूज़ बढ़े।
तो कहीं ना कहीं प्रियंका, आपको नहीं लगता कि एक तरफ पूरा फिल्म है और एक तरफ सिर्फ आपका वो गाना है, वो सीन है जिससे आपको काफ़ी पब्लिसिटी मिल रही है, फिल्म को काफ़ी पब्लिसिटी मिल रही है, तो ये कहीं ना कहीं आपके लिए तो अच्छी बात है ना?
नहीं, मेरे लिए कैसे अच्छी बात है, आप मुझे बताइए। मैंने इतनी अच्छी अच्छी फिल्में की हैं, अ, मेरे एक बहुत अलग सी इमेज मैंने अपने इंडस्ट्री में बनाई। मैंने कभी बोल्ड चीज़ों पे मैं कभी नहीं जाती, क्योंकि मेरे घर में सारे लोग भोजपुरी फिल्में देखते हैं, फिर वो मेरे मम्मी हो, मेरे पापा हो या मेरे भाई हों। अगर ये फिल्म, अ, सिनेमा अगर थिएटर में आएगा तो जो और भी औरतें हैं, जो आदमी हैं, जो लोग, वो लोग देखेंगे तो क्या सोचेंगे? अगर सब लोग बोल्डनेस की राह पे जाएंगे तो वो अच्छा नहीं है। और सबसे बड़ी चीज़, पूरी फिल्म है, पूरी फिल्म को छोड़ के मुद्दा क्या है, मेरे किसिंग सीन। तो आप पूरी फिल्म के बारे में बताओ ना, आपने इतनी अच्छी फिल्म बनाई है, आप बोल रहे हो पारिवारिक फिल्म है, तो उस फिल्म, उस चंक को लेके डिस्कस करो, ना कि मेरे लिप लॉक सीक्वेंस को लेके कि प्रियंका पंडित, गार्गी पंडित ने ये किया, कल्लू जी ने वो किया, वो सब चीज़ें छोड़ दो। क्यों इस चीज़ को हाईलाइट कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि उनको अपनी फिल्म के लिए पब्लिसिटी चाहिए। दो दिन पहले मेरे सामने आने का रीज़न ये है क्योंकि इन लोगों ने इतना पब्लिसिटी कर दिया है ना, मेरे नाम को लेके इतना हाईलाइट कर दिया है ना कि गार्गी पंडित ने ये केस किया, इमरान हाशमी बने, ये बने, वो बने, तो वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो रहा है। मैं अपनी ऑडियंस से सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ, प्लीज़ ये सब चीज़ों पे मत जाएं। फिल्म के अंदर ऐसा कुछ नहीं है, गाने में भी एक छोटा सा चंक है और मैंने बहुत कोशिश की थी कि उन लोगों को बोल के मैं ये चीज़ हटा दूँ, लेकिन उन्होंने फिर भी नहीं हटाया है। और दूसरी चीज़ भी एक और हुई है, जब ट्रेलर सामने आया उन्होंने बहुत लो एंगल से एक कैमरे का शॉट लिया है। आप मुझे बताओ ना, मैं एक्ट्रेस हूँ, अगर मैं काम कर रही हूँ तो आप, मुझे तो नहीं पता ना कैमरा आप कहाँ लगा रहे हैं। अगर आप, मैं डांस करूँ, डांस करते करते अगर आप कैमरा अगर नीचे ले आएंगे तो मुझे तो पता नहीं चलेगा, और आप, हमको उतना टाइम भी नहीं मिलता कि हम जा वहाँ जाके बैठ के देखें। और कैमरा जब लगता है तो बहुत एंगल से लगता है। उन्होंने क्या डाला, लो एंगल का। क्यों? उनको ऐसा लगता है लो एंगल से अगर लड़की ने, हीरोइन ने स्कर्ट पहना, लो एंगल से कैमरा लगाएंगे तो अच्छे व्यूज़ मिलेंगे और ऑडियंस को अच्छा लगेगा। मैं बार बार कह रही हूँ ऑडियंस को ये सब अच्छा नहीं लगता है, वो वल्गर लगता है, बाकी कुछ नहीं। एक बोल्ड दिखाना और एक वल्गर दिखाने में बहुत फ़र्क होता है।
अच्छा, इस बारे में जो ये आपका कंट्रोवर्सी हुआ है, इसमें कल्लू जी से कुछ बात हुई है? कल्लू जी ने कुछ कहा है आपसे?
नहीं नहीं, मैं मेरी उनसे कोई बात नहीं हुई। अगर उनको करना होता तो वो सेट पे भी कर सकते थे, कि वो सेट पे बोलते कि नहीं आप गार्गी जी से बात कीजिए, अगर वो रेडी हैं तो मैं करूँगा। अगर वो चाहते तो वो ऐसा कह सकते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं कहा, क्योंकि एक्ट्रेस को अपना स्टैंड खुद लेना पड़ता है, यहाँ पे कोई आपके लिए खड़ा नहीं होगा, तो यहाँ पे जो भी करना है वो हमको खुद करना है। हीरो, प्रोड्यूसर, डायरेक्टर कुछ नहीं करेंगे, वो सिर्फ अपना टी आर पी बढ़ाएंगे आ, फिल्म का जो उनको मिल रहा है हाल फिलहाल में मेरे नाम से। मतलब ये तो बेवकूफ़ी हो गई कि इतनी अच्छी फिल्म, लेकिन उनको टी आर पी किससे चाहिए? गार्गी पंडित से। स्ट्रेंज है।
अच्छा, जैसे कि आपको कहा गया जब गाने शूट हो रहे थे तब आपको कहा गया कि ये सीन नहीं रखेंगे, ट्रेलर में आ गया। अब आपको लगता है कि फिल्म में भी वो सारे सीन होंगे, वो रखे रखा जाएगा?
हाँ हाँ, बिल्कुल रखेंगे। पहले मुझे उम्मीद थी कि शायद सेंसर बोर्ड कट कर देगा, क्योंकि बहुत टाइम ऐसा होता है जहां उन्होंने बहुत, अगर आप लोग देखेंगे आवारा बलम का ट्रेलर तो बहुत लो एंगल से उन्होंने एक मेरे जहाँ स्कर्ट पहना है गाने, हाँ, तो वहाँ उन्होंने बहुत लो एंगल से रखा है।
हाँ, आपने ब्लैक स्कर्ट पहना हुआ है।
अगर जेन्युइनली अगर आपको अपनी स्टोरी और अपने टैलेंट पे भरोसा है तो आपको लड़, लड़की को अश्लीलता दिखाने की ज़रूरत नहीं है। एक लड़की को ऐसे हाफ शॉर्ट में दिखाने की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी फिल्म को और आगे लेके जा सकते हैं अच्छी चीज़ों से। वो भी उन्होंने नहीं निकाला। मुझे कहा गया शायद ट्रेलर, मुझे लगा सेंसर बोर्ड काट देगी, लेकिन सेंसर बोर्ड ने भी नहीं काटा और वो अभी भी है और ट्रेलर में चला भी है। और मुझे पता है उन्होंने गानों में भी रखा होगा, क्योंकि उनका ये मानसिकता हो गई है कि अगर हम हीरोइन को थोड़ा छोटे छोटे कपड़े में लो एंगल से उनका गला दिखाएंगे, नीचे से ये सारी चीज़ें दिखाएंगे तो व्यूज़ ज़्यादा मिलते हैं और ऑडियंस ज़्यादा पसंद करती है ये सब चीज़ों को। तो मैं उनको पचास बार बोल चुकी हूँ कि ऑडियंस चेंज हो चुकी है, ऑडियंस अभी ये सब कुछ देखना पसंद नहीं करती है, बट नहीं, उनको वो दिखाना, और मुझे पता है वो गाने में भी दिखाएंगे। लेकिन एक चीज़ से मुझे ये सबक मिल गया कि आगे से फिल्म करने से पहले सारी चीज़ें पेपर पे लिखवा के करना है।